Hello everyone, this is Dr. Monisha and welcome back to my channel Self-Turning UGC Night का जो लास्ट फेज है वो चल रहा है और कल हमारा पीपर है एजुकेशन का तो आज इस वीडियो में मैं बहुत ही क्रिस्प वे में बहुत इंपोर्टन जो टॉपिक है लास्ट मिनिट रिवीजन के वो मैं आपको बताने वाली हूँ तो बहुत जादा पैनिक होने के जरुरत नहीं है अगर आपने जो कुछ भी पहले से पढ़ रखा है उसको आपको अब सिर्फ रिवाईज करना है क्योंकि कल शिफ्ट वन और शिफ्ट टू दोनों में ही आप एक्जाम है तो ऐसे कौन-कौ से पॉइंट पूरे सिलिवस में से जिनको आपको लास मिट में एक बार जरूर देख लेना है उसके बारे में ये नहीं है कि हम इसको छोड़ दें या बिल्कुल भी उसके बारे में ध्यान न दें और अगर सबी का लास्ट में रिवीजन करने के लिए मैं भी वीडियो बना रही हूं तो क्या-क्या चीजें हैं जो पढ़के जाना है तो देखिए इटियन स्कूल आफ फिलोसिपी इन वेस्टर्न स्कूल आफ फिलोसिपी में सांगे योग विदात इनकी जो में में पॉइंट से उनको आप एक बार रिवाइस कर लीजेगा आगे पढ़ जाएं हम कॉंट्रिवीशन आफ वेस्टर्न स्कूल फिलोसिपी में वेस्टर्न स्कूल में जो रियलिजम है आइडिलिजम है नेश्रलिजम है इनको आपको बहुत ध्यान से इक बार पढ़ना है इनके मेन मेन जो की कौनसेट हैं उनको आप पढ़ लेजेगा इसके बाद में सिंबॉलिक ये सोशलोजी का जो एडिवेशन में जो कॉंट्रिवीशन है उसको आपको ध्यान से पढ़ना है जिसमें आपको देखना है इनकी theories और जो agencies हैं उसके बारे में आपको एक बार पढ़ना है इनसे related questions जरूर आता है ठीक है Socialization of Education, Socialization में आप देखिए इनका जो main बात है विवेका नंद हो गए, रभीना टेगोर हो गए, जे कृष्णमूर्ती हो गए, प्लेटो हो गए यह जो जितने भी philosophers हैं इनकी जो main point है इनकी philosophy का जो main point है उसको एक बार आप revise कर लेना आगे बढ़ जाए हम history and politics of education ठीक, economics of education में इनमें आपको ही सारी committees जो हैं यह सब कुछ बहुत ध्यान से पढ़ने ना, इनको तो बिल्कुल भी छोड़ने के जरूरत नहीं है और बहुत ध्यान से एक बार आप याद कर लीजे, before independence, after independence, कौन-कौन सी policies थी, क्या-क्या उनकी work थे, इनको आपको ध्यान से पढ़ना है ठीक के बाद में, मैं last minute जो revision है, उसके बारे में ही बता रही हूँ आपको, relationship between the politics and education में, यह जो theories हैं, यह liberal conservation वाली theories हैं, behaviorism वाली theories हैं, political socialization हैं, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है चलिए, यह तो ठीक है, आप पढ़ लएंगे, लेकिन मैं बताऊं, जो बहुत ही, surely question पूछने वाला question है, growth and development का जो question है, principles of cognitive process वाली, fright की theory, कार्ल रोजर्स की, गोल्डन अलपोर्ट की, मैक्स, वर्दिमर, कोफका, इन सब की जो theories हैं, इनको आप बहुत ध्यान से ठीक है, intelligence में कितने type की intelligence होते हैं, उनकी क्या-क्या main key points है, intelligence theory कौन-कौन सी है, उनको आपको ध्यान रखना है, mainly जिनका नाम से जो theories हैंगे, जैसे gardener की theory होगी, intelligence की problem solving method है, यह सारी चीज़े आपको ध्यान रखना है, अब इसके बाद में, principle theory of learning, behavioristic, cognitive and social theories of learning, learning की theories को ध्यान से पढ़ना है, आपको, ठीक है, guidance and counseling के लिए भी, जो questions है, जो main key points होते हैं, उनको आपको ध्यान से, बता है, teacher education में, teacher education के लिए, जैसे भी, जो भी, जहां पर बीज़े गए, जो bold में letters लिखे होते हैं, उनको एक बार ध्यान से देखिएगा, NCTE, NCRT, SCRT, teachers education की जो policies हैं, उनको देखना है हमें, ठीक है, understanding knowledge भी, in teacher education, दोनों की बीच में क्या है, इसके बाद में, ये जो bold में लिखा हुआ है, ये bold वाला जो portion है, इसको आपको बहुत ध्यान से एक बार पढ़ लेना, लास्ट मिनट के में, revise एक बार कर लीज़ेगा, ICT का जो concept है, ICT का concept देख लेना आप, लास्ट मिनट में कि ICT का क्या concept है, क्योंकि इससे भी question पूछेंगे ही पूछेंगे, लास्ट में हम next आ जाते हैं, curriculum studies में, तो curriculum studies के अंतर strategies जो होती हैं, इसमें अगीन में आपको यही बताऊंगी, कि जो ये हैं, कि UGC का क्या रोल है, NCT का क्या रोल है, NCRT का क्या रोल है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है, इसके बाद में हम चले जाते हैं, research वाले question पे में, तो research में, देखिए, meaning and concept of research तो ठीक है, types of research के बारे में आपको पढ़ना है, types of research में, सारी ही types जो होती हैं, एक बार उन्हें देख लेना, scientific research, exploratory, descriptive research, यह जो होया है, इनमें क्या difference है, qualitative, quantitative में, क्या difference है, दोनों में, है न, और descriptive experimental, जो research होती है, उसमें क्या अंतर है, क्या mean, उसके key points हैं, उनको ध्यान में आपको देखना है, research की questions तो ध्यान से ही आपको देखने पढ़ेंगे, एक बार देख लेना, last minute में, variables क्या होते हैं, इनमें कितने types होते हैं, hypothesis कितने प्रकार की होती हैं, यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, hypothesis का question जरूर पूछा जाता है, कि hypothesis को test कैसे करते हैं, कौन-कौन से test हम hypothesis के लिए लगाते हैं, जो tools होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, इसके बाद में validity, reliability से question जरूर प आपको टेस्ट वाली जो research वाली unit है. उसमें इतना आपको बढ़ना है. ठीक है. अच्छा, यह जो है test अगर आपका पहले से आपने पढ़ रखा है T test, Nova test और यह J test, X square test तो ठीक है. अच्छी बात है. लेकिन last minute में अधीfa आपने नहीं पढ़ा है. तो last minute में इन पर मच जाएगा क्योंकि फिर बहुत ज़ादा आपको confusion हो जाएगा तीथे qualitative quantitative research के बारे में जरूर पढ़ लेना क्योंकि वो थोरी है एक बार आपने अगर पहले पढ़ रखा है तो आपको एक बार पढ़ने में ही सारे concept clear हो जाएगे next pedagogy एंडरगोजी से बहुत प्रशन पूछे जाएगे ये आप मेरे से लिखवा लिजे क्योंकि आपको pedagogy क्या है एंडरगोजी क्या है इसके main points पता होने चाहिए दोनों में क्या समानता है क्या difference है बहुत ही clearly आपको ये चीज पता होनी चाहिए ठीक है assessment वाले question column में चले जाए हम तो assessment वाले column में भी बहुत सारे ही प्रशन पूछे जाएंगे meaning and nature एंड सबसे बड़ी बात होती है types of assessment होते हैं जो उनके बारे में आपको ध्यान से पढ़ना है क्या difference हुए हैं क्या सुधार होते गए हैं assessment की फिल्ड में उसको एक बार आप ध्यान से पढ़ लीजे फिर लास्ट में हम second next unit में आजाते है technology and education तो again technology and education ET, discipline ICT का क्या role है ठीक है और इसमें भी जो skinner, pya, j, burner और bygoss की क्या जो principle है technology में वो क्या उन्होंने बताया है, वो आपको ध्यान से पढ़ना है, अगर आपने पहले से पढ़ रखा है, तो उसमें इसी unit में जो next part है, उसमें आप चले जाएए ये जितने भी ये bold letter में जो भी दिया हुआ होता है, जिसके बारे में अलग से syllabus में point दिये गए हैं, उसको revise कर लीजे, नहीं पढ़ रखी है तो फिर इसके बारे में अभी सोचने की जरूरत नहीं है education management, administration and leadership, जो है इसमें आपको देखना है educational management and administration में जो meaning and principles होते हैं, वो ध्यान में रखना है, इसके बाद next आगे जाते हैं meaning and approaches ठीक है, ये unit ऐसी है तो ठीक है, नहीं पढ़ी है तो अब इस पे ध्यान देनी की जरूरत नहीं है, आपने जो पहले से पढ़ रखा है, उसी को एक बार आप अच्छे से advise कर लीजे ठीक है, inclusive education जरूर पढ़ ले ना क्योंकि simple भी है और इससे question भी बहुत पूछे जाएंगे नहीं तो inclusive education का में जो concept है वो क्या है, कब इसकी starting कोई, कब इसकी बात कही गई है, national policy of education 86 में इसकी बात कही गई है, ठीक है और जो जितने भी ये sun दिये हुए है, year दिये हुए है इसका इनका क्या role है inclusive education में, इसको आपको ध्यान से देखना है ठीक है, तो ये था आज का वीडियो last minute में, मैं आपको सरफ यही suggestion दूँगी, कि बहुत जादा panic होने के जरूरत नहीं है तो ये था आज का हमारा वीडियो I hope आपके लिए बहुत ही useful रहा होगा, अगर अच्छा लगाए तो please like कीजेगा, share कीजेगा अपने friends के साथ में, और आपको मैं एक और बात बता दूँ, कि हम अपनी 15 तारिक से अपनी classes start कर रहे हैं, UGC net की journal paper की और education की तो जो भी students हैं, जो इसमें participate करना चाहते हैं, मेरे साथ तैयारी करना चाहते हैं, तो मुझे comment section में जरूर बताएं, thank you so much, और सभी के लिए all the best आपका exam बहुत अच्छा जाएं, ऐसी मेरी शुक्काम नए हैं बाद